पैसे लेकर संसद में सवाल पूछने के आरोपो के मामले में टीमसी संसद महवा मोहित्रा के खिलाब लोगसभा की एथिक्स कमीटी की मीटिंग हो रही है। यानि कि देश की संसद इस बार महवा पर लगे आरोपो को हलके में नहीं लेगी। इस मामले में महुआ मोहित्रा के काफी नजदी की नीजी मित्र रहे एडवोकेट जैनन देहद्राई संसदी एथिक्स समीती के सामने अपना बयान दर्ज कराने के लिए पहुँचे। इस मामले में शिकायत करता बीजेपी सांसद निशिकान दुबे ने गुरुवार को कहा कि मेरे पास जो भी जानकारी है मैं वह कमीटी को दूँगा। वे पूछेंगे हमसे और हम जवाब देंगे। कागस जूट नहीं बोलता। अभी जवाब ये है कि महुआ चोर है या नह इससे पहले दुबे ने ही तरिनमुल सांसद महुआ मोहित्रा पर पैसे लेकर संसद में प्रश्ण पूछने का आरोप लगाया था। इस संबन में बीजेपी सांसद ने 15 अक्टूबर 2023 को लोगसभा स्पीकर ओम बिरला को शिकायत भेजी थी। निशिकान दुबे ने सदले महुआ ने खूब पैसे लिए। इस मामली को लोगसभा स्पीकर ने बीजेपी के सांसद विनोध कुमार सोनकर की अधिक्षता वाली अचार समीती को भीज़ दिया था। लोगसभा की एथिक्स कमीटी में भाजपा के अलावा कॉंग्रेस सिवशेना, बसपा, CPM, YS और जेडियो के सांसद भी सदस्य के तौर पर शामिल हैं। कमीटी के चेर्मेन विनोध सोनकर पहले ही यह कह चुके हैं कि कमीटी महुआ मोहित्रा को भी अपना पक्ष रखने का मौका देगी। इसके लिए उन्हें भी भविश्य में कमीटी के सामने अपना पक्ष रखने मोहित्रा के खिलाब आरोपो को अत्यांत गंभीरता से लेते हुए त्रिनमुल सांसद के लोगसभा अकाउंट के लोगिन के संबन में आईपी अड्रिस की जाच कराने की मांगी थी। दूबे ने यह पता लगाने का अग्रा किया कि क्या कभी महुआ के अकाउंट को स्था का मामला है मववा बताएं कि उनका मेल दुबई में खोला गया था या नहीं उनके विदेश यात्राओं का खर्च किसने वहन किया था सवाल अडानी डिगरी या चोरी के बारे में नहीं है बलकि देश को गुमरा कर आपके भ्रष्टाचार का है त्रिनमुल कॉंग्रिस की सचमुच भष्टाचार करते देखा था तो उस दौरान वह मेरे साथ क्यू रहे महवा मुईत्रा ने दर्शन हीरा नंदानी के हलफ नामे की विश्वर सिनियता पर भी सवाल उठाया उन्होंने आरूप लगाया कि पीमो ने इस पत्र को तयार किया था और हीरा नंदानी के खस्ताक्षित हलफ नामे में सुईकार किया है कि महुत्रा ने परधान मंत्री मोदी जिनकी बेदाक छवी के कारण विपक्ष को उन पर हमले का कोई मौका नहीं मिला उनकी छवी खराब करने और उन्हें असहज करने के लिए गौतम अडानी पर निशाना साधा इसके आनन्दानी को बयान देने के लिए नहीं बुलाया है जबसे महुआ और उनके कारणामों का पता ममता दीदी को लगा है वो बेहत गुस्से में है और हो सकता है कि दीदी महुआ को टीमसी से बाहर का रास्ता दिखा दे ब्यूर रेपोर्ट लीडिंग भारत टीवी